आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। Taliban ने कत्लेआम शुरू कर दिए हैं दोस्तों। इनको लगा कि पिताजी भाई resistance force member का पार्ट है, बच्चे को उड़ा दिया। तो हम बात करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करें, इंस्टा पे फॉलो करें, टेलीग्राम पे है। तो भाई Taliban ने तखार प्रोविंस में एक बच्चे को मार दिया है, क्योंकि इनको लगा था कि इनके जो पिताजी हैं वो अफगान रेजिस्टेंस फोर्सेस के लीडर हैं। तो तब से यही है कि hash tag war crimes, hash tag Afghanistan, ये सब ट्वीट चल रहे हैं। 15 अगस्त को किसी ने नहीं सोचा था Taliban आ गया, और उसके बाद रेजिस्टेंस फोर्सेस जो हैं वो डटी हुई थी। अमरुल्ला साले, अहमद मसूद, पंजशीर में ये लगातार डटे हुए थे। और अभी पिछले हफ्ते, पिछले के पिछले हफ्ते पंजशीर खत्म हो गया, पंजशीर फेल डाउन। एक महीने बाद अल्टीमेटली पंजशीर पे कब्जा हुआ। अमरुल्ला साले कहाँ हैं? कुछ कह रहे हैं कि वो तुर्कमेनिस्तान भाग गए हैं। अहमद मसूद कहाँ है? कह रहे हैं जिंदा है, अभी कुछ भी नहीं पता, सब अंडरग्राउंड हो गए हैं। साथ ही साथ अब Taliban में भी नई सरकार आ गई है। अब देखिए, अब सब कुछ इनके हाथ में है। 1996 से अब चीज़ें बहुत डिफरेंट है, सब कुछ Taliban के हाथ में है, क्योंकि इन्होंने अब सारे मसले जो हैं वो सुलटा लिए हैं। देश भी इनका साथ देने को तैयार है ही है, हालांकि बहुत पैसे की किल्लत है। रिपोर्ट्स की माने तो Taliban को पैसे है ही नहीं इनके पास, देश चलाएंगे कैसे ये? तो अब ये धीमे धीमे अपनी कट्टरता दिखाएंगे और इस बार और ज्यादा खतरनाक होगा। आतंक का तो एक ग्राउंड बन ही गया। अभी आपने यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में इमरान खान का भाषण सुना, Taliban की इतनी तारीफ कर रहे थे, इतनी तारीफ कर रहे थे इनडायरेक्टली कि क्या बताएं। जम के मुंह तोड़ जवाब दिया स्नेहा दुबे ने। तो देश जो है, दुनिया जो है, कहीं ना कहीं Taliban को अब सपोर्ट करना उन्होंने शुरू कर दिया है। ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है, जो बाइडन सस्ता नशा फूक के बैठे हैं, उनको कोई फर्क पड़ता नहीं। भारत को समझ नहीं आ रहा है क्या करे, वेट एंड वॉच की अभी भी जो पॉलिसी है वो है। लेकिन इस बीच Taliban ने अब लोगों को मारना शुरू कर दिया है। अभी हमने देखा कि Taliban ने भाई किडनैप हुआ, किडनैपर आया, चार किडनैपर्स आए, उन्होंने किडनैप किया, Taliban ने उनको मार के लटका दिया। ये दिक्कत है। और अब ये बताया कि एक बच्चे को Taliban ने मार दिया है, बेरहमी से मारा है, बेरहमी से। तभी अफगान्स भाग रहे थे, आपको पता है, इसीलिए अफगानिस्तान में आपने देखा लोग सब कुछ छोड़ छोड़ के भाग रहे थे। तो अमेरिका के ब्रॉडकास्ट टेलीविजन नेटवर्क ने ये पिछले हफ्ते बताया था कि भाई देखो, अब, अब Taliban जो है क्या कर रहा है, वो घर घर जा रहा है, और अगर उसको पता चल गया कि तुम रेजिस्टेंस फोर्सेस से हो या तुमने नेटो अमेरिका का साथ दिया है, वो बीच चौराहे पे मार रहा है, तुमको ही नहीं मार रहा है, तुम्हारी पूरी फैमिली को मार रहा है। अगर मान लो कि तुम्हारी फैमिली उसमें इन्वॉल्व है, वो गायब है, जैसे इनके पिताजी गायब थे, तो बच्चे को मार दिया। वो आई कार्ड्स देखते हैं कि दिखाओ आई कार्ड्स तुम्हारे, रिवेंज किलिंग हो रही है। समझिए कि पंजशीर में एक लड़के ने बोला है कि भाई ये आई कार्ड हमको ना देखते हैं और हमको खत्म करते हैं, मारते हैं। पांच गुना ज्यादा जो है परिवार पे अटैक जो है वो बढ़ गए हैं। एक और लोकल रेसिडेंट ने एबीसी को बताया है कि Taliban जो है वो हमारा मोबाइल छीन लेते हैं और उनको चेक करते हैं, और अगर उनको कोई भी सस्पिशियस फोटो मिलती है उसी वक्त उस इंसान को मार देते हैं, ऑन द स्पॉट मार देते हैं। कल Taliban ने यह ऑर्डर दिया था कि जो साउदर्न हेलमंड प्रोविंस में जो, जो नाई हैं, जो बार्बर्स हैं, वो अब शेव नहीं करेंगे क्योंकि ये शरिया के खिलाफ है। प्रोविंशियल Taliban सरकार ने इस ऑर्डर को इशू किया। पिछले हफ्ते वही चार लोगों को लटका दिया था किडनैपर्स हेरात में, तो Taliban वापस आ गया है, वेलकम वेलकम बैक, और रिप्रेसिव लॉज जो है वो शुरू हो चुके हैं। और अब देखिए हर दूसरे तीसरे दिन इस तरीके की कहानी आती रहेगी। अगर कुछ नहीं किया गया तो फिर से आतंकवाद बढ़ेगा। सारे के सारे आतंकी संगठन यहाँ पे शिफ्ट हो ही गए हैं। अलकायदा ने तालिबानियों से हाथ मिला ही लिया है, जैश ए मोहम्मद इधर साउथ, और अरे वो क्या नाम था उसका, लश्कर तैयबा इधर, अ, ईस्ट, ये सब बांट लिए हैं। बहुत मुश्किल होने वाली है। अब दोस्तों आपको बता दूं कि हमारा दो अक्टूबर को एक स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाला है, जो इसमें रैंक वन आएगा। पहली रैंक वाले को याद रखिएगा, फर्स्ट रैंक जिसकी आएगी उसको मिलेगा UPSC Foundation course two three four five को UPSC Current affairs. तो बिल्कुल इस टेस्ट को अवेल करें। सौ क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, आपकी रैंकिंग जो है वो डिस्प्ले की जाएगी। मेंटोरशिप प्रोग्राम हमारा बहुत ही अच्छे से चल रहा है। हम प्रीवियस ईयर पेपर्स डिस्कशन कर रहे हैं, क्रैश कोर्स है, और आज जो है ये मेंटोरशिप प्रोग्राम मैं खत्म भी कर दूंगा, तो सारे के सारे रिकॉर्डेड हैं, आप जरूर इसको अवेल करें। Thank you so much.